जैसे कि आप सबको मालूम होगा, जैसे अपन कस्टम रोम इंस्टॉल करते हैं तो उसमें कोई भी आपको गैलरी का ऐप प्री इंस्टॉल नहीं मिलता। आज मैं आपके लिए कुछ खास लेकर आ गया। आज हम देखेंगे कि कैसे आप miui gallery को अपने कौन से भी डिवाइस में इंस्टॉल कर सकते विदाउट रूट। जी हाँ, आपने बिल्कुल सही सुना, विदाउट रूट हम इसको इंस्टॉल करने वाले और गैलरी का एडिटर भी इसमें वर्किंग रहता। अगर आप अपने फोटो एडिटिंग स्किल्स को बेहतर बनाना चाहते और अपने स्मार्टफोन में एक यूजर फ्रेंडली गैलरी को इंस्टॉल करना चाहते तो तुम लोग बिल्कुल सही जगह पर हो। चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब कर दो, मेरे को मोटिवेशन मिलता। अगर आप सब्सक्राइब कर देंगे तो मैं आपके लिए और भी ऐसी वीडियोस लेके आता हूँ चैनल पे। तो चलो बिना देर की वीडियो को स्टार्ट करेंगे।
Moving closer. No exposure, I just wanna be a loner. Uh, some can't.
सबसे पहले बात कर लेंगे miui gallery के बेनिफिट्स के बारे में। शानदार फोटो एडिटिंग, ये वाला गैलरी ऐप आपको एक powerful set of editing tools offer करता जो आपके फोटोज की एनहेंसमेंट को बढ़ाने में हेल्प करता। लाइक ब्राइटनेस को इंक्रीज कर सकते, सैचुरेशन सेट कर सकते, हाईलाइट्स को बढ़ा सकते, एक्सेट्रा एक्सेट्रा। एडवांस्ड फिल्टर्स, अपने फोटो को निखारने के लिए कई तरह के फिल्टर्स और इफेक्ट्स का इस्तेमाल कर सकते। इसमें आपको professional different different filters pre install मिल जाते, अपने अकॉर्डिंग अप्लाई करो और अपने इमेज की क्वालिटी को बढ़ा लो। आसान इंटरफेस, यूजर फ्रेंडली डिजाइन से एडिटिंग आसान हो जाती, चाहे आप बिगिनर हो या प्रो। वेल ऑर्गेनाइज्ड फोटोज, कितना आसान हो जाता है इमेज को एक्सेस करना जब आपके फोटोज एक वेल ऑर्गेनाइज्ड फॉर्मेट में सेट रहे। miui gallery ये इंश्योर करता है कि आपकी इमेजेस वेल ऑर्गेनाइज्ड रहे। अब जब आपको बेनिफिट्स पता चल गए, चलिए miui gallery को एक्सप्लोर कर लेंगे। गैलरी को ओपन करने के बाद आपके डिवाइस के सारे इमेजेस दिख जाते हैं। इसको आप जूम इन या जूम आउट भी कर सकते हैं अपने अकॉर्डिंग। इमेजेस को एक्सेस करना और इमेजेस के बीच स्विच करना बहुत आसान हो जाता। लेफ्ट टू स्वाइप करेंगे तो यहाँ आप देख सकते हैं इमेजेस बहुत अच्छी तरीके से ऑर्गेनाइज्ड है। लाइक कैमरा से क्लिक करें सो इमेजेस एक फोल्डर में रहते, स्क्रीनशॉट का अलग फोल्डर रहता। इसमें आपको ट्रैश बिन वाला फीचर भी मिल जाता। लाइक अगर आप कोई इमेज गलती से डिलीट कर दिए तो ट्रैश बिन में जाके उसको रिस्टोर कर ले सकते। मैं इमेज को डिलीट करके उसको रिस्टोर करके आपको बता दूं। यहाँ मेरे पास ये इमेज है, इसको करेंगे अपन डिलीट, ट्रैश बिन में जाएंगे, इमेज को सेलेक्ट कर लेंगे, सिंपली इस पे अपन टैप करके इसको रिस्टोर कर लेंगे। देख सकते हैं यहाँ पे अपनी इमेज रिस्टोर हो गई। थ्री डॉट्स पे टैप करेंगे तो यहाँ आपको इतने सारे ऑप्शंस मिल जाते। कॉलेज का फीचर इसमें अवेलेबल है, कुछ कुछ फीचर इसमें वर्किंग नहीं रहते। लाइक वीडियो एडिटर का ऑप्शन यहाँ पे वर्किंग नहीं है। साथ ही यहाँ फ्री अप स्टोरेज का ऑप्शन मिल जाता, जितने भी डुप्लीकेट फाइल्स है ये इसको डिलीट कर देता। लिस्ट व्यू का ऑप्शन है। अपन चलेंगे यहाँ सेटिंग्स पे, यहाँ हिडन एल्बम्स का फीचर आपको मिल जाता। इमेज को अगर एडिट करना है तो एडिट वाले ऑप्शन पे टैप करो, यहाँ आपको सारे एडिटिंग फीचर्स मिल जाते हैं। नीचे के साइड थ्री डिफरेंट ऑप्शंस आपको मिलते हैं, लाइक बेसिक, एआई, ब्यूटीफाई का ऑप्शन यहाँ पे आपको मिल जाता। बेसिक में बेसिक फीचर्स जैसे क्रॉपिंग हो गया, फिल्टर्स हो गया, एडजस्टमेंट आप कर सकते हैं, brightness, contrast, saturation, shadows etcetera. यहाँ बहुत अच्छा फीचर है ऑटो का, ये ऑटोमेटिक आपकी इमेज को एनालाइज करके इसमें ऑटो एनहेंसमेंट कर देता। डॉडल का फीचर मिल जाता, इमेज में कुछ लिखना है या कुछ ड्रॉ करना है इजीली कर ले सकते हैं। इमेजेस में डिफरेंट डिफरेंट शेप्स भी आप क्रिएट कर सकते हैं। टेक्स्ट का ऑप्शन मिल जाता, कुछ टेक्स्ट ऐड करना है और यहाँ पे आपको बहुत सारे टेक्स्ट के स्टाइल्स मिल जाते हैं। मोसाइक का ऑप्शन यहाँ पे आपको मिल जाता, इमेज में कुछ हाइड करना है, मोसाइक को सेलेक्ट करके स्वाइप कर दो तो यहाँ कुछ इस तरीके से इफेक्ट आपको मिल जाता इमेज पे। एआई में आपको आर्ट फ्रेमिंग का फीचर मिल जाता, बहुत सारे फ्रेम्स मिल जाते हैं यहाँ पे। यहाँ पे कुछ कुछ फीचर्स वर्किंग नहीं रहते, लाइक ये वाला फीचर वर्किंग नहीं है, जस्ट सेकंड पे ये स्टक हो गया। बोके भी इसमें वर्किंग नहीं है और स्काई वाला फीचर भी इसमें वर्क नहीं करता। स्टिकर्स वाला फीचर वर्किंग है, बहुत से अमेजिंग स्टिकर्स अप्लाई कर सकते हैं इमेज पे। और यहाँ फ्रेम का ऑप्शन है, जो भी फ्रेम चाहिए सेट कर लो। अगर आप अपने एडिट से सेटिस्फाई हो गए तो जस्ट इसको सेव कर लो। अब आपको बताता हूँ कि आप MIUI gallery को विथ एडिटर अपने डिवाइस में कैसे इंस्टॉल कर सकते हैं विदाउट रूट। जस्ट आपको दो फाइल मैं दे रहा हूँ, उसको आपको डाउनलोड कर लेना है। एक है अपनी gallery dot A P K, simply इस पर टैप करके अपन इसको इंस्टॉल कर लेंगे। और एक फाइल यहाँ पे है fixed editor dot A P K, around two hundred M B इसका साइज है, इसको भी अपन इंस्टॉल कर लेंगे। इसको इंस्टॉल करने के बाद आप MIUI gallery ऐप को यूज कर सकते हैं विद एडिटर। एडिटर भी इसमें वर्किंग रहता। अगर आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगा तो प्लीज इसको एक थम्स अप जरूर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर दो। कुछ भी अगर क्वेश्चन है तो कमेंट में बोल देना। तो चलो फिर मिलते हैं अपन नेक्स्ट वीडियो में।